सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और वेल आइकन को प्रिस करें सबसे पहले सेलेक्शन के लिए तो पहला प्रिस्ट आपकी स्क्रीन पर है कि मत्पत्रों को सबसे पहले किसने प्रियोग किया था यानि के जो मत्रपत्रों जैसे के जो चुनाव में वोट डालते हैं तो वोट डालने के लिए जो मत्रपत्रों का इस्तमाल किया जाता है साथी हूं मत्रपत्र उसको कहते हैं तो मत्रपत्रों को सबसे पहले किसने प्रयोग किया था प्राचीन यूनान ने इंग्लेंड ने औ आउस्टेलिया ने या यूसे ने तो आपको यहाँ पर धियान रखना है किस ने प्रयोग किया था प्राचीन यूनान के लोगों ने प्रयोग किया था इसलिए जिनका आंसर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है बहुत बढ़िया वेरी गूट क्लास अब उसके बाद देखिए अल 1292 में बनाया गया था इसलिए आंसर आपका जो जाता है वो आप्शन नमबर डी के साथ जाएगा अब उसके बाद देखिए राष्ट मंडल का महा सचीव चुना जाने वाला पहला भारती ये कौन था साथ हो ये मोस्ट इंपर्टन प्रशन आपकी स्क्रीन पर है स्टार ल राष्ट मंडल के महा सचीव चुने वाल जाने वाले पहले भारती वैक्ति थे अब उसके बाद देखिए श्री कृष्न समीति रिपोर्ट किस से संब्समिद्र है तो श्री कृष्न रिपोर्ट समीति सातियों किस संब्समिन थ है शैक्षिक शनस्ताओं में सताना से या रै अप्शन नमबर D है तो बिल्कुल कारेक्टर भाई बहुत बढ़िया वरी गुट क्लास अब उसके बाद देखिए कुरुचेतर टू कारगिल ये पुस्तक है और ये पुस्तक साथ हुए किसने लिखी है किसके द्वारा लिखीत है आप से पूछा जा रहा है करण सिंग के द साथ इस क्लास को आप सभी लोग एक बार लाइक करने के बाद क्लास को एक बार आप सभी लोग शेयर करेंगे चरी तो चेटवे नमबर का प्रशन है कि प्रकाशिय तंतू किस परिघटना पर आधारित होता है प्रशन आप से पूछा जा रहा है व्यतिकन पर पर परिक्ष साथियों शुंगलू समिती किससे संबंदिते आप से पूछा जा रहा है रक्षा प्रबंदन के पुनर गठन से सहकारी छेतरी के प्रबंदन से राष्टमंडल खेलों के घोटाले से या बीमा छेतर में सुधार से तो यहां पर आप लोग यह दिहान रखेंगे कि जब भी सा पर option number C के साथ है उन सब ही का बिल्कुल correct answer हो जाता है अब उसके बाद देखिए आज कल सड़कों पर रोशनी के लिए पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है उन लैंपों में निम्वे से किस गैस का प्रयोग किया जाता है इतना आप से पूछा जा रहा है sodium का, neon का, hydrogen का या nitrogen का, चली, तो क्या इसका right answer होगा बताइए, तो आप लोग यहां पर ध्यान रखेंगे साथियों किस गैस का इस्तमाल किया जाता है, neon gas का इस्तमाल किया जाता है, आज कल सड़कों पर रोशनी के लिए पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है, उन साथियों लैंपों यहां पर लिखा होना चाहिए, राष्टिय बाड़ आयोग किस से संबन्दित है, बाड़ से, आपदा परबंदन से, आनाविष्टी और बाड़ से, या निर्धनता उप्षवन से, तो यहां पर साथियों आपका right answer जो होगा, जो राष्टिय बाड़ आयोग होगा, वो ज योग नहीं किया जाता है, तो मानब जातियों का साथियों जब वर्गिकरन किया जाता है, तो इन में से किस का इस्तमान नहीं किया जाता है, आख का किया जाता है, नाक का किया जाता है, बाल का किया जाता है, लेकिन कान का नहीं किया जाता है, नहीं किया जाता है, तो यही साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे रेलवे के डिबो का निर्मान कहां पर किया जाता है पेरंबूर में भी किया जाता है इसलिए जो लोग भी यहाँ पर है option नमबर A के साथ तो बिल्कुल correct answer है आपका भई बहुत बढ़िया very good class next number का question है कि किसी तत्व के रासाइनिक गुण निर्मलिकित में से कौन तै करता है प्रोटॉनों की संख्या तै करता है किसी तत्व के रासाइनिक गुण को यह एलेक्टॉनों की संख्या करता है यह सब ही करते हैं तो यहाँ पर आप लोग क्या ध्यान रखना है कि जो परेवर्णी आयोजन के साथ सम्मन्दित संगठन है तो इन में से कौन सा चार संगठन आपके सामने हैं इन में से कौन सा संगठन जो है जो परेवर्णी आयोजन के साथ सम्मन्दित है तो आपका आंसर जो होना चाहिए वो N-E-R-I के साथ जाना चाहिए N-E-R-I के साथ चली यहाँ पर अगर साथियों बात करें इन डवल ई आर आई क्या है तो इसको हिंदी में क्या कह सकते है राश्टिय परेवण अभिहंत्र की अनुसंधान संस्थान कह सकते हैं इसी से परेवणी आयोजन जो है वो सम्मधित है अब उसके बाद देखेंगे नेक्स नंबर का कोशन है कि मैंगरोव बनो पर वैश्विक तापन का क्या प्रभाव होगा बताईए क्या जो मैंगरोव बन होते साथियों इन पर वैश्विक तापन का क्या प्रभाव होगा आपसे पूछा जा रहा है वैश्विक तापन यहां पर लिखा हुआ है तो वे अधिक परचुरता से पैदा होंगे मैंग्रोव के विशाल शेतर जलमंग्न हो जाएंगे या कार्बन सिक्स के रूप में उनकी भूमिका अधिक महत पूर्ण हो जाएगी या ए और सी तो यहां पर आपको ध्यान रखना है सातियों मैंग्रोव वनों पर जो पैश्विक दापन होता है इसका क्या उनका प्रभाव होगा मैंग्रोव के विशाल शेतर जलमंग्न हो जाएंगे इसलिए आंसर आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा चली अब उसके बाद देखे यहां पर जो आपसे साथियों पूछा जा रहा है पूछा ये जा रहा है कि फलों के मीठे स्वादिका करन क्या है तो फल जो होते हैं साथियों मीठे होते हैं इसकी वज़ा क्या होती है मौल्टोस राइबोस लेक्टोस या फ्रेक्टोस तो फ्रेक्टोस की वज़ा से साथियों फल जो होते हैं मीठे होते हैं आंसर आपका जो जाता है यहाँ पर वो आप्शन नमबर डी के साथ जाएगा उसके बाद देखिए विलोपन की कगार पर सबसे जादा संकटा पत्र एशिया का शीर्श पर भख्षी है साइबेरिया बाग धोल काला भालू या एशिया इशियर यहाँ पर आप इक संकटा पत्र एशिया का जो सबसे शीर्श पर भख्षी है वो डोल है अब उसके बाद देखिए भारत में गेहूं की निम्लिकित जातियों में से किसकी खेती जो है वो ब्रेड गेहूं की खेती की जा रही आंसर आपको ऑप्शन नमबर बी के साथ जाएगा निम्लिकि इसका राइट आंसर जो होगा जो गरशन बल है इसको कहते हैं इसलिए जो लोग भी यहां पर हैं आप्शन नमबर बी के साथ जो सोच रहे हैं कि उत्तर भी होगा तो बिल्कुल करेक्ट है उसके बाद देखे यदि किसी प्रतिरोधक तार को लंबा किया जाता है तो उसका प्रतिरोध कैसा हो जाएगा बढ़ जाएगा घड़ जाएगा या इस तिर रहेगा या उपर अक्तर साभी होगा बताईए मान लिजए साथियों ये क्या है ये कोई प्रतिरोधक तार है ये क्या है ये कोई प्रतिरोधक तार है मान लिजए इतना ये प्रतिरोधक तार है अब हमने इसको सातियों खीच कर क्या कर दिया, हमने इसको खीच कर इतना कर दिया, तो इसके अंदर जो जादा प्रतिरोध था, अब वो लंबे में फैल जाएगा, इसलिए कहा जा सकता है, कि जो प्रतिरोध होगा, वो सातियों कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा यानि के घड़ जाएगा इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नमबर B के साथ जाएगा लियूमें जो है वो एक अक है किसका आप से पूछा जा रहा है जोती फलक्स का जोती तीवरता का पुरदीबत घनत का या चमक का यह आपको यह बताना है कि किसका मातरक होता ह लियूमें होता है इसलिए आंसर आपका जिनका भी आप्शन नमबर A के साथ है तो बिलकुल करेक्ट आंसर है आपका भी बहुत बड़या वेरी गूट क्लास उसके बाद देखिए जहास की चाल मापी जाती है किसमे मापी जाती होर्स पावर में एंगल स्ट्रॉम में जू पूछा जा रहे हैं कि कार और पेटरॉल हैं बताईए। पूरक वस्तुमें कहलाई जाती हैं तो जो लोग भी यहाँ पर हैं option number C के साथ उन सभी का बिल्कुल correct answer है अब उसके बाद देखिए next number का question है कि अंतर राज्य व्यापार पर रोक लगाने के लिए कौन प्राधिकरत है राश्टपती, वित्यमंत्री, संसद या राज्य विध यहाँ पर राश्टी अँजर आंसर अगर बात करें क्या होगा roundy answer तो राज्य विधाई का इसाथ उन सभी करने के लिए कर लगाने के लिए कौन प्राधिकरत है तो राज्य विधाई का प्राधिकरत है आपको ध्यान लगने अंतर राश्टी चावल अनुसंधान संस्था ये कहां पर स्थित है मनीला में धाका में काटक में या बैंकॉंग में तो अंतराश्टी चावल अनुसंधान संस्थान सातियों फिलिपीन्स की राजधानी मनीला में स्थित है इसलिए जो लोग भी यहां पर हैं आप्शन नमबर A के साथ तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका अब उसके बाद देखिए अगले नमबर का प्रिशन के राबर को वलकनित करने के लिए प्रियुक्त का तत्व है यानि के राबर को जब वलकनित करते हैं तो किस तत्व का प्रियुक किया जाता है सल्फर का, ब्रोमीन का, सिलिकॉन का या फॉस्फोरस का तो किसका इस्तमाल किया जाता है साथियों सल्फर का इस्तमाल किया जाता है आपको धियान रखना है आंसर आपका जो जाएगा वो option number A के साथ जाएगा उसके बाद देखिए कि निम्रिकित में से कौन सा नियत लागत के संगत है परिवाहन वे, संपत्ती पर बीमा प्रेमियम, कच्ची सामगरी के लिए भुक्तान या श्रम लागत यहां पर आपका review answer क्या होगा सात्यों? कौन सा नियत लागत के संगत है? तो संपत्ती पर बीमा प्रेमियम नियत लागत के संगत है आपको ध्यान रखने जब किसी पिंड को उसके उदासीन संतुलन की इस्तिती से बाधित किया जाए तो उसकी इस्तिति उर्जा को क्या कहा जाएगा चलिए तो उसकी इस्तिति उर्जा कम हो जाएगी बढ़ जाएगी शून हो जाएगी या इस्तिर रहती तो उसकी इस्तितिच उर्जा सातियों इस्तिर रहती है जब किसी पिंड को उसके उदासीन संतुरन की स्तिती से नेपिडो भी कही पर लिखा होता है तो मेंआर की राजधानी क्या हो जाएगी option number B में जो लिखी हुई है नेप योडाव उसके बाद देखेंगे अगले number का question जो आपकी स्क्रीन पर है बताने की कोशिश करेंगे मध्ध railway का मुख्याले आपसे यहां पर पूछा जा रहा है कहां पर परिस्तित है मुंबई में जैपुर में नागपुर में या विजयवाडा में तो देखेंगे अगर मध्ध railway की बाद चले तो मध्ध railway का मुख्याले कहां परिस्तित है तो मुंबई में स्तित है यह बात आपको दिहान रखना है आंसर आपका किस option के साथ जाएगा option नंबर A के साथ जाएगा उसके बाद देखिए कापास के उत्पादन के लिए निम्रिकत में से कौन सी मिट्टी का इस्तमाल सबसे उप्युक्त माना जाता है कंकर मिट्टी का रेगुण मिट्टी का रेगुण मिट्टी का या भंगर मिट्टी का या खदर मिट्टी का तो किसका साथ यो रेगुन मिट्टी का माना जाता है सबसे उप्युक्त मिट्टी कमानी जाती है ये किसके लिए कापास के लिए ये बात आपको ध्यान रखने आंसर आपका जो जाएगा वो option नंबर B के साथ जाएगा तो उसके बाद देखिए अगले नवर का प्रशना है कि पहली बौद परशद कहां पर हुई थी आपसे पूछा जा रहे हैं पाटली पुत्र में, कुंडल वन में, राजग्रह में या वैशाली में बताईए तो राजग्रह में हुई थी ये बात आपको ध्यान रखने जिनका भी आंसर यहाँ पर है उप्शन नमबर सी के साथ तो बिलकुल करेक्ट आंसर है अब उसके बात देखिए कि इस्ट इंडिया कमपनी यानि के कब इस्ट इंडिया कमपनी द्वारा निर्मित पहला किला फोर्ट सेंट जॉर्ज यानि के मदरास में है तो साथी जो मदरास में है जो पहला किला फोर्ट सिंट जोर जाये ये इस इंडिया कमपनी के द्वारा साथियों कब निर्मित किया गया था 1653 में 1563 में 1753 में 1853 में तो कब किया गया था अगर ये पृष्ण आप से पूछा जाये तो 1653 इस कोशन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपको ध्यान रखना है उसके बाद देखिए हारे और सच उत्पादन का लक्ष क्या है क्या होगा इस पृष्ण का बिल्कुल सही हुत्तर बताने की कोशिश करेंगे तो अगर आपने क्लास को साथियों लाइक ना किया हो तो क्लास को लाइक करके एक बार क्लास को शेयर जरूर करेंगे यहाँ पर अगर बात करें हरे और सच उत्पादन का लक्ष यह है कि क्रशी की उत्पादक्ता की जाए यहने कि आंसर आपका आपका आप्शन नंबर सी के साथ जाएगा और जिनका आंसर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है अब उसके बाद देखिए कि नई अखिल भारती सेवाएं बनाने के लिए सक्षम पराधिकारी कौन है लोकसभा है संग लोकसेवायोग है संसद है या राजसभा है तो नई अखिल भारती सेवाएं बनाने के लिए साथियों कौन जिमेदार है कौन पराधिकारी है तो 38 अविधान के निम्रीखित में से किस अनुच्छद में गाउं में पंचायते इस्थापित करने का परवधान है अनुच्छद 41 अनुच्छद 38 अनुच्छद 40 या अनुच्छद 49 तो यहाँ पर साथियों बात करें इस कुर्शन का बिल्कुल सही उतर आपका जो होगा वो अनुच्छद 40 के साथ जाएगा यहने कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि कौन से अनुच्छद केता है तो अनुच्छद 49 के तहट गाउं में पंचायते इस्थापित करने का परवधान है तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर C के साथ है बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका बाए बहुत बढ़या वेरिगूट प्लास इम्बोर्टन कोशन था उन्तालिसमे नंबर का पrito आपके स्करीन पर है यहाँ पर आपको साथियों बताना है क्या होगा इस कोशन का राइट अंसर कि मदरास की दुर्ग के साथ संबंदित है सेंट जॉर्ज दुर्ग के साथ विलियम दुर्ग के साथ सेंट डेविड दुर्ग के साथ या सेंट जॉन दुर्ग के साथ साथियों इस क्लास में हमने कि इस परकार के पृष्णों का समवेशन किया है मैं आपको दुबारा से बता देता हूँ तीन परकार के पृष्ण है सिंपल भी है, मौडरेट भी है, हार्ड भी है तो आपको सात्यों इन प्लासेस के माध्यम से मौक टेस्ट के माध्यम से ये बताया जा रहा है कि आप सात्यों कितने तैयार हो चुके हो यहनकि परक्षा में इस देखे, तीनों परकार के पृष्ण आप से पूछे जाएंगे तो अगर इस परकार का पृष्ण पत्र यहनकि इस परकार के कोश्शन्स आपको सामने आ जाते हैं तो कितने कोश्शन्स आप लोग बिलकुल करेक्ट करपाते हो पचास में से बीस का टारगेट आपको साथी होना चाहिए कम से कम पचास में से बीस का चलिए मदरास की दुर्ग के साथ सम्मंदित है प्रशन आपसे पूछा जा रहा है तो सेंट जौर्ज दुर्ग के साथ सम्मंदित है मदरास ये आपको ध्यान रखना है इसलिए आंसर यहाँ पर जिनका भी है option number A तो बिलकुल correct answer है अब उसके बाद देखिए कि वाराणसी और करन्या कुमारी को जोडने वाला सबसे लंबा राश्टिय राजमार्ग कौन सा है तो नेशनल हाईवे 7, नेशनल हाईवे 10 या नेशनल हाईवे 17 या नेशनल हाईवे 14 तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि वाराणसी और करन्या कुमारी को जोडने वाला जो सबसे लंबा राश्टिय राजमार्ग है वो नेशनल राष्टी राजमार्ग साथ है ये बात आपको ध्यान रखना है तो जो लोग भी आँ है आप्शन नंबर एक के साथ तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका अब उसके बात देखिए के भारत के राष्टपती के आपात कालीन अधिकार कहा के सविधान से लिये गए हैं आईरिश के जर्मनी के जर्मनी के विमार गरतंत से या औस्टेलिया से या कनाड़ा से जो राश्टपती का आपात काली अधिकार है यानिके राश्टपती का राश्टपती आपात काल लगा सकते हैं तो ये साथियों किस देश के सविधान से लिया गया है ये जर्मनी के सविधान से लिया गया है ये बात आपको ध्यान रखना है आँसर आपका जो जाएगा वो spirit sheet अनू प्रयोग की पहचाने है यहाँ पर आपका साथ हो right answer क्या होगा spirit sheet बताईए कहाँ पर इस्तमाल होता है spirit sheet आपने यहाँ पर देखा होगा आपने computer में देखा होगा Excel में अगर बात करें इस प्रकार के आपको यहाँ पर थोड़ा सा तेड़ा खिछ रहा है लेकिन कोई दिकत में आपको समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ देखिए यहाँ पर आपको कई सारे cell नजर आ रहा होगे जैसे के cell 1 है, cell 2 है, cell 3 है, cell 4 है cell 5 है, cell 6 है, cell 7 है इस परकार के सेल्स जो होते हैं ये सातियों अगर बात करें ये कहां पर आपको दिखाई देते हैं ये MS Excel में आपको दिखाई देते हैं और इसको ही क्या कहा जाता है Spreadsheet कहा जाता है तो Spreadsheet आनू का प्रयोग को पहचाने यानिके कहां पर इसका प्रयूग किया जाता है तो MS-XL में इसका प्रयूग किया जाता है यह बात आपको धियान रखते हैं अब उसके बात देखिए अगले नमबर का प्रुशन के निकित में से कौन सा अब भारत में मूल अधिकार नहीं है उसके बात देखिए अगले नमबर का प्रुशन आपके स्क्रीन पर है कि निकित में से कौन सा सुरोत संग सरकार का सुरोत नहीं है तो कौन सा इसमें से संग सरकार का सुरोत नहीं है व्यापार कर जो है साथियों यह संग सरकार का सुरोत नहीं है संग सरकार का कर नहीं है इसलिए आंसर आपका जो जाता है वो option number C के साथ जाएगा उसके बाद देखिए कि समाजवाद का पर्थम वैग्यानिक विशलेशन किस ने किया था कारल मार्क्स ने, वेल्स ने, पेगु ने या डिकेंसन ने तो साथियों किसके दौरा किया गया था, कारल मार्क्स के दौरा किया गया था, क्या किया गया था समाजवाद का पहला वैग्यानिक विशलेशन जो किया था, वो कारल मार्क्स ने ही किया था तो यहाँ पर जिनका भी answer, option number C के साथ था, तो बिलकुल correct answer है आपका अब उसके बाद देखिए कि भारती योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी कई बार ये परिक्षा में भी आपसे पूछा जा चुका है और कई बार इस कोशन को मैं भी करवा चुका हूँ तो योजना आयोग की जंगा अब तो निती आयोग है और निती आयोग की स्थापना साथियों 2015 में हुई थी लेकिन योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछा जा रहा है तो जिनका भी आंसर यहां पर है आप्शन नमर डी के साथ तो बिल्कुल करेक आंसर है आपका भई बहुत बढ़िया तो उसके बाद देखिए कि रॉबिंसन के अनुसार अर्थ शास्तर क्या है तो अर्थ शास्तर क्या एक आदर्ष विज्ञान है या एक मानिकी विज्ञान है या सकरात्मक विज्ञान है या मानिकी और सकरात्मक विज्ञान दोनों है या कला और विज्ञान दोनों है ये आपसे साथ यों पूछा जा रहा है बताने की कोशिश किजे तो आंसर आपका किस option के साथ जाएगा जिनका भी answer D है तो सही नहीं है आंसर आपका जो सही होगा वो option no. C होगा यानि के अर्थशास्त्र को कला और विज्ञान किसने कहा है मार्शल ने कहा है अर्थशास्त्र को कला और विज्ञान किसने कहा है तो मार्शल ने कहा है लेकिन रोबिंसन की अगर बात करे तो इसने अर्थशास्त्र को मानकी और सकारात्मक विज्ञान कहा है इसलिए जो यहाँ पर आपका राइट आंसर के अगर बात करें तो माई एक्सपेरिमेंट्स विद टूथ के साथ जाएगा यहाँ के महात्मा गान्दी द्वारा लिखी पहली पुस्तक जो थी वो साथियों कौन सी थी जो आप्शन नमबर A में लिखी हुई है जिनका भी आंसर A है तो ब इसका साहिएक था आपको ध्यान रखना है महायान बुद्धवाद का साहिएक था इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो आप्शन नमबर A के साथ जाएगा उसके बाद देखिए अगले नमबर का पुछणाप की स्क्रीन पर है कि निम्लिकित में से यह कि भारत के निम्लि अब क्या होगा सातियों तो प्रिश्ण आपके लिए ये होमवर के लिए रहा तो सातियों यहाँ पर समानि ज्यान के इन 50 प्रिश्णों को हमने देखा जो बहुत ही महत्पूर्ण थे आपकी परिख्णा के लिए उमीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी अगर करें